नमस्कार, मैं हूं Sanmay Prakash और आपका स्वागत है Sarkari Job News में। और आज के इस current affairs वीडियो में कई इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक एक करके देख रहे हैं आप, तो सब पर चर्चा करेंगे। शुरू करते हैं बिना देर के हुए और पहला क्वेश्चन, महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेते हैं। इसरो ने G S L V F fourteen rocket से सैटेलाइट इनसेट थ्री डी एस को लॉन्च किया फरवरी 2024 में, भी हाल ही में। तो किस तरह का सैटेलाइट है, मतलब इसका काम क्या है, उद्देश्य क्या है? आंसर का इसका मौसम विज्ञान, ठीक है, इंपॉर्टेंट बात। तो इनसेट थ्री डी एस ये इसरो के द्वारा है बनाया हुआ और मौसम विज्ञान सैटेलाइट है। इस रॉकेट से इसको लॉन्च किया गया है। क्या खासियत है इसकी, ये जो सैटेलाइट है उसके बारे में बात करते हैं। तो ये सैटेलाइट बेहतर मौसम संबंधित जो ऑब्जर्वेशन है वो हमें देगा, मौसम की भविष्यवाणी करने, ज़मीन पर और समुद्र में जो स्थिति है, अगर आपदा आने वाली है तो उसकी चेतावनी के लिए डिज़ाइन किया गया है। आपको पता होगा कि इसरो के द्वारा और मौसम विभाग के द्वारा वक्त से पहले ही हमें चेतावनी मिल जाती है कि ये तूफान आने वाला है और उसकी वजह से हमें आपदा में जो नुकसान है वो बहुत कम हो रहा है अब, पिछले अगर हम 20 साल पहले की तुलना करेंगे आज में, ठीक है। तो ये एक इनसेट थ्री डी सैटेलाइट है और इससे रिलेटेड कई सैटेलाइट पहले से अंतरिक्ष में है मौजूद, भेजा जा चुका है और ये लेटेस्ट है। और इससे क्या होगा कि मौसम संबंधित जो सर्विसेज है वो और बेहतर हमें मिल पाएंगी। एक और क्वेश्चन लेते हैं और फिर डिटेल और बताएंगे। क्वेश्चन होगा, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसरो ने किस सैटेलाइट का उपनाम यानी निक नेम नॉटी बॉय से बदलकर डिसिप्लिन्ड बॉय या कहें ऑबिडेंट बॉय कर दिया है? आंसर होगा जी एस एल वी, ठीक है। जी एस एल वी का नाम पहले क्या रखा गया था? पहले रखा गया था नॉटी बॉय, मतलब उसका निक नेम कह रहा हूँ मैं तो। और अब ये नाम चेंज किया गया है। और ये जो इनसेट थ्री डी एस जो मिशन लॉन्च किया गया ना, तो उसके जो मिशन डायरेक्टर हैं टॉम जोसेफ, उन्होंने ही कहा कि अब ये डिसिप्लिन बॉय बन गया है या ओबिडेंट बॉय बन गया है। तो द हिंदू के न्यूज़ देख रहे हैं आप और उसी में ये लिखा है कि पहले नॉटी बॉय था लेकिन अब ये डिसिप्लिन बॉय हो गया है। ऐसा क्यों कहा जा रहा है? तो देखिए क्या था ना, जी एस एल वी सेवनटीन उससे रिलेटेड पिछली बार कई सारे रॉकेट मतलब कई सारे लॉन्चिंग की गई थी उस उसके ज़रिए, और लेकिन उसमें हुआ ये था कि कुछ जो लॉन्चेज थे वो असफल रहे थे।
ठीक है। और उसकी तुलना में जो पीएसएलवी है वो काफ़ी सफल रहा था। तो ये पिछले कुछ असफल इसके रॉकेट के जो अभियान थे उसकी वजह से इसका नाम नॉटी बॉय कर दिया गया था। लेकिन अब चूंकि इनसेट का जो इनसेट सैटेलाइट है थ्री डी उसको सक्सेसफुली इसने लॉन्च कर दिया है, इसलिए इसका नाम अब क्या रख दिया गया है, तो डिसिप्लिन्ड बॉय या ओबीडिएंट बॉय कहेंगे हम, ठीक है। इसरो की बात कर लें, मुख्यालय कहाँ पर है? बेंगलुरु, कर्नाटक में। स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को, 1969 को। चेयरमैन है एस सोमनाथ, ओके। और पहले चेयरमैन कौन थे? विक्रम साराभाई। अगला क्वेश्चन लेते हैं। हाँ, उससे पहले आपको बताऊं कि जो उत्तर प्रदेश पुलिस का कांस्टेबल का एग्जामिनेशन था और उसमें मतलब जितने भी करंट अफेयर्स थे ना वो सारे के सारे टकराए। आप पिछले कुछ वीडियो के करंट जो कमेंट बॉक्स है वो देख सकते हैं, उसमें स्टूडेंट्स ने इतने सारी बातें बताई हैं कि एक एक क्वेश्चन टकराया है और उन सबको वो करके आए हैं। तो अच्छा एग्जामिनेशन रहा और हमारी यही कोशिश रहती है कि करंट अफेयर्स वो आपके लिए बहुत ही मजबूत हो, क्योंकि अब करंट अफेयर्स में से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। पिछली बार UPSC के एग्जामिनेशन में, BPSC एग्जामिनेशन, यूपीपीएससी एग्जामिनेशन, सब में खूब सारे टकराते रहे हैं क्वेश्चन। और अब यूपी पुलिस कांस्टेबल में अगर आपने भी एग्जाम दिया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ओके। और मेंबरशिप प्लान भी है आप सबके लिए, करंट अफेयर्स के लिए, चाहे I S, P C S examination हो या पुलिस का ही हो या स्टेट के भी एग्जामिनेशन, सबके लिए तैयारी के लिए मेंबरशिप प्लान है Sarkari job news के ऐप पर। और इसके ज़रिए आप छः महीने तक करंट अफेयर्स का पीडीएफ ले सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं ऐप पर और टेस्ट दे सकते हैं और सब्जेक्ट के भी टेस्ट सीरीज़ है, ठीक है। तो दो तरह के मेंबरशिप प्लान है, अभी ऑफर भी चल रहा है और डेढ़ सौ रुपये में पच्चीस हज़ार स्टूडेंट्स को काफ़ी स्टूडेंट ने ले लिया है, हज़ारों ने। बेसिक मेंबरशिप प्लान है जो कि SSC लेवल का जितने भी एग्जामिनेशन पुलिस टीचर इन सब के लिए है। और दूसरा है जो कि ढाई सौ रुपये में मात्र पंद्रह हज़ार स्टूडेंट्स के लिए है, वो I S P C S examination के करंट अफेयर्स के को ध्यान में रखकर वो तैयार किया गया। देखिए ज़रूर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये ऑफर चल रहा है कम वक्त के लिए। अगला क्वेश्चन लेंगे, एयरपोर्ट पर दुनिया का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट भारत में कहाँ स्थापित करने के लिए बीपीसीएल और सीआईएल ने एमओयू साइन किया, यानी समझौता ज्ञापन पर सिग्नेचर किया है। आंसर का कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट। क्या है? कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और द इकोनॉमिक टाइम्स में आप डिटेल न्यूज़ भी देख रहे हैं यहाँ पर। तो बीपीसीएल का फुल फॉर्म क्या होता है? भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड। और सीआईएल का फुल फॉर्म क्या है? तो कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड, ठीक है। तो दोनों संगठनों ने, एक तो एयरपोर्ट अथॉरिटी मतलब एयरपोर्ट जो कंपनी है उसने और दूसरी बीपीसीएल ने मिलकर कोचिन एयरपोर्ट पर ही ये ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट स्थापित करने के लिए एमओयू साइन किया है। और आपको बताऊं कि ये किसी भी एयरपोर्ट पर दुनिया का पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट होगा, ओके। कोची में ही ये कोचीन एयरपोर्ट है। देखिए दरअसल कोची का पुराना नाम कोचीन है और कोचीन के नाम से ही यहाँ पर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। कोची केरल के किस जिले में स्थित है? तो एर्नाकुलम जिले में है। कहाँ पर? एर्नाकुलम जिले में। अब यहाँ पर ग्रीन हाइड्रोजन की बात हो रही है तो उसके बारे में मैं कुछ बातें इंपॉर्टेंट जो है वो आपको बता दूं, एग्जामिनेशन के लिए महत्वपूर्ण है। देखिए ग्रीन हाइड्रोजन पारंपरिक ईंधन का एक ऑप्शन है और उसको किसी भी व्हीकल पर इस्तेमाल किया जा सकता है, उसके लिए खास बदलाव करके। ग्रीन हाइड्रोजन हाइड्रोजन जो है वो एक शून्य उत्सर्जन यानी ज़ीरो एमिशन ईंधन है, यानी इससे कोई पॉल्यूशन नहीं होता है, ऐसा मानना है। और ग्रीन हाइड्रोजन कई प्रकार के होते हैं, जैसे grey hydrogen, blue hydrogen, brown hydrogen, green hydrogen. Hydrogen gas के अलग अलग प्रकार हैं। हाइड्रोजन तो एक ही तरह का होता है, लेकिन उसको क्या है कि उसके निर्माण की जो प्रक्रिया है उसके आधार पर ये डिवाइड किया हुआ है। कुछ और भी तरह के अब हाइड्रोजन के प्रकार अब देखने को मिलते हैं, लेकिन मुख्य तौर पर ये चार प्रकार हमें देखने को मिलते हैं। तो ग्रीन हाइड्रोजन बनाने के लिए क्या किया जाता है कि जो रिन्यूएबल एनर्जी है यानी सोलर या विंड, इन सबसे जो प्राप्त इलेक्ट्रिसिटी है उसका इस्तेमाल किया जाता है और उसके ज़रिए हाइड्रोजन को बनाया जाता है। अब क्या किया जाता है, जो बिजली हमें मिली, ग्रीन ग्रीन एनर्जी मिली, यानी जो सोलर प्लांट से मिला या विंड एनर्जी से मिला, मतलब इलेक्ट्रोलाइजर में जो ईंधन चाहिए उसको हम ग्रीन एनर्जी के ज़रिए लिए और पानी से हमने ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को अलग किया और इससे ये बन जाता है green hydrogen. Okay, green hydrogen तो एक इंपॉर्टेंट बात है, ये इलेक्ट्रोलाइजर के जरिए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अलग किया जाता है, फिर ऑक्सीजन को अलग स्टोर कर लिया जाता है, हाइड्रोजन को अलग कर लिया जाता है स्टोर। हाइड्रोजन हमारे एनर्जी के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और ऑक्सीजन अगर ज़रूरत पड़े तो अस्पतालों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, अब सवाल यह है कि हाइड्रोजन ही क्यों? दरअसल पृथ्वी पर प्रचुर मात्रा में हाइड्रोजन है और पेट्रोल से दो से तीन गुना बेहतर ऊर्जा मिलती है इसमें। जीवाश्म ईंधन की भविष्य में बहुत तेज़ी से ये जगह बना रहा है और बनाएगा बहुत तेज़ी से। भारत की अर्थव्यवस्था जीवाश्म ईंधन पर बहुत ज़्यादा आयात पर निर्भर है और हम जब हाइड्रोजन का इस्तेमाल करेंगे तो अर्थव्यवस्था और बेहतर बनेगी। इसका उपयोग परिवहन, इस्पात, वाहन चलाने, इन सब में हो सकता है। Car, bus, train, space rocket fuel में तो हाइड्रोजन का इस्तेमाल खूब ही होता है। वेल्डिंग, पेट्रोल में रिफाइनरी, फर्टिलाइजर प्रोडक्शन, इन सब में हो सकता है। और हाइड्रोजन फ्यूल सेल पर आधारित कार भी हमारे यहाँ वो चल रही है, टोयोटा की कार है और भी कुछ कंपनियों ने इसको लॉन्च करने की कोशिश की हुई है। ठीक है, तो हाइड्रोजन से कार भी चल रही है और यही प्लांट किसी एयरपोर्ट पर पहली बार वो हो रहा है कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर, जो कि कोच्चि में है, एर्नाकुलम जिले में।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं और पसंद आ रहा हो लाइक बटन दबा देना। क्वेश्चन होगा, सार्वजनिक परीक्षा अनुचित साधनों की रोकथाम विधेयक 2024 में अधिकतम सजा का क्या प्रावधान है? अधिकतम सजा का प्रावधान क्या है? आंसर है 10 साल की कैद और न्यूनतम 1 करोड़ का जुर्माना। ये है हाईएस्ट पनिशमेंट। ओके, पनिशमेंट। तो ये न्यूज़ देख रहे हैं आप, आ, दोनों सदनों में संसद के वहां पारित हो गया। अब राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 13 फरवरी को इस विधेयक पर सिग्नेचर भी कर दिया, यानी सहमति जता दी है। अब होगा क्या, तो अब ये अंग्रेजी में कहेंगे इस विधेयक को public examination prevention of unfair means bill 2024। उद्देश्य ये कि जो सरकारी जो प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं और जो तमाम आ, मतलब एग्जामिनेशन है मेनली, तो उसमें जो कदाचार है, जो नकल, जो आमतौर पर जो पर्चा लीक हो गया, उससे बहुत नुकसान होता है स्टूडेंट का, वक्त खराब होता है और रिसोर्सेज पूरे बर्बाद होते हैं। तो इन सब को लेकर मतलब रोक लगाने का ये प्रावधान किया गया। और इसमें यह है कि अगर धोखाधड़ी की जाती है एग्जामिनेशन के साथ, तो इसके लिए वैसे तो न्यूनतम 3 से 5 साल की कैद की सज़ा का प्रावधान है, लेकिन अगर धोखाधड़ी में संगठित अपराध है, यानी पर्चा लीक हो रहा है, उसमें कई लोगों का इन्वॉल्वमेंट है, तो उसमें 5 से 10 साल की कैद और न्यूनतम 1 करोड़ रुपए जुर्माना देना होगा। अगर निजी तौर पर कुछ गड़बड़ी हो रही है एक व्यक्ति के द्वारा, तो वो कम है, 3 से 5 साल की कैद की सजा का प्रावधान है। और ये बिल परीक्षा में धांधली करने में लिप्त जो अधिकारी हैं, संगठन है, उन सबको दंडित करने का ये प्रावधान रखता है। ठीक है, महत्वपूर्ण बात। तो यहाँ पर अनफेयर मीन्स का मतलब क्या हुआ, अनुचित तरीके का मतलब क्या हुआ, मतलब कि पैसे या गलत लाभ से किसी को एग्जामिनेशन में गलत तरीके से मदद करना। इसमें पेपर लीक शामिल है। अगर कोई पेपर लीक में शामिल रहता है तो उसको सज़ा मिल सकती है इससे कानून के तहत, जो प्रस्तावित कानून है उसमें। ओके, और भी कई सारी चीज़ें इसमें प्रावधान की गई हैं। अगर जैसे उत्तर पुस्तिका है उसमें कोई छेड़छाड़ की जा रही है, ठीक है, तो उस दौरान भी अगर कार्रवाई की जाएगी। तो कौन कौन से एग्जामिनेशन शामिल हैं, तो ये देखिए UPSC यानी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन, सीडीएस वगैरह वगैरह सारे, SSC के तमाम, आरआरबी के यानी रेलवे के, आईबीपीएस यानी बैंकिंग से related, JEE mains exam, NEET UG, UGC NET, CUET और भी कई सारे एग्जामिनेशन इसमें शामिल किए गए हैं। तो एक इम्पॉर्टेंट ये सरकार के द्वारा कानून बनाया जा रहा है। तो कुछ वक्त बाद मुझे लगता है अब ये लागू हो ही जाएगा, राष्ट्रपति ने सिग्नेचर कर दिया तो ओके हो गया।
अब इसके कुछ नियम वगैरह बनने होते हैं तो वो भी प्रक्रिया पूरी हो जाएगी कुछ महीने में और फिर लागू ये हो जाएगा। क्योंकि एक स्टूडेंट के तौर पर बहुत निराशा होती है जब पेपर लीक हो जाता है, सारी तैयारी, सारी जो मेहनत है वो मतलब कॉन्फिडेंस भी इससे ख़राब होता है। ओके, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अगला, भारत में कहाँ पहला फ्रेंच फिल्म महोत्सव शुरू हुआ है? आंसर होगा कोलकाता। ठीक है, पश्चिम बंगाल की राजधानी। और ये न्यूज़ देख रहे हैं, 9 दिवसीय महोत्सव है, 16 से 24 फरवरी तक ये चल रहा है। और उद्घाटन समारोह के दौरान बॉलीवुड एक्टर अनिल कपूर वो भी मौजूद थे चीफ गेस्ट के तौर पर, और कुछ फ्रांस फ्रेंच जो सिनेमा से लोग हैं वो भी वहाँ मौजूद हैं। ओके, पश्चिम बंगाल की बात हो रही है, वहाँ पर यह आयोजन हुआ है। वहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है? मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और गवर्नर सी वी आनंद बोस। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस अफ्रीकी देश की संसद ने बलात्कारियों को सर्जरी और केमिकल के जरिए बदिया यानी नपुंसक करने का बिल पारित किया है? महत्वपूर्ण बिल। आंसर होगा मेडागास्कर। मेडागास्कर की संसद ने 2 फरवरी को यह बिल पारित किया। अब इसको क्या है कि कुछ संसद ने तो पारित कर दिया है, कुछ एक और बाधा है वो भी उम्मीद है कि पूरी हो जाएगी। ये वहाँ के जो उच्च संवैधानिक न्यायालय है उसके द्वारा अप्रूव किया जाना अभी बाकी है। ओके, और इसमें क्या है, इसमें दो तरह से नपुंसक बनाने की प्रक्रिया बताई गई है। तो उससे पहले एक काम करते हैं कि मेडागास्कर के बारे में जान लेते हैं। मेडागास्कर कहाँ पर है, मैप में ये कहाँ नज़र आता है वो देख लेते हैं ताकि कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाए। तो अपना प्यारा भारत रहा ये, और मेडागास्कर जो है अफ्रीकी देश कहा जाता है, तो यहाँ पर है मेडागास्कर। ये तो अफ्रीका है, उसी के पास में ये वाला जो हिस्सा देख रहे हैं ना, ये है मेडागास्कर। इसकी राजधानी क्या है? राजधानी का नाम है एंटानानेरियो, एंटानानेरिवो, ये है एंटानानेरिवो। मुद्रा है यहाँ की मालागासी एरिरी। राष्ट्रपति हैं यहाँ के एंड्री रजोएलिना, प्राइम मिनिस्टर हैं ईसाई नतसे। तो दो तरीके से बधियाकरण, बधियाकरण या कहें नपुंसक बनाने की प्रक्रिया के बारे में जिक्र है बिल में। एक है केमिकली और दूसरा है सर्जिकली। केमिकल में क्या होगा कि यौन इच्छा को कम करने के लिए केमिकल का इस्तेमाल किया जाएगा बॉडी में, अगर कोई व्यक्ति बलात्कारी साबित हो जाता है तो उनके लिए। और दूसरा है सर्जिकल, उसमें क्या होगा, पुरुष के अंडकोश को निकाल कर और पूर्ण तरीके से नपुंसक बना दिया जाएगा और भी कुछ प्रक्रिया उसमें की जाएगी। ओके, तो और इसमें यह है कि प्रावधान यह है कि 10 वर्ष से कम उम्र के बच्चे के साथ अगर बलात्कार का दोषी है कोई, तो उसके लिए सर्जिकल ये नपुंसक सर्जिकल तौर पे नपुंसक बनाया जाएगा, बधियाकरण किया जाएगा अंडकोश निकाल कर।
और ये है कि 10 से 13 साल के आयु के बच्चों या बच्चियों के साथ अगर कोई बलात्कार का मामला आता है और उसको दोषी पाया जाता है तो उसको केमिकली या सर्जिकल भी किया जा सकता है उसका बधियाकरण। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट बात मेडागास्कर के बारे में आपने जाना, जो कि फरवरी में ये कानून पारित किया गया है संसद से। ओके, अभी आगे और कुछ प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना, उसके तहत सोलर प्लांट लगाकर कितने यूनिट मुफ्त बिजली दिए जाने की घोषणा की गई है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा, और इसको लॉन्च भी किया गया है। आंसर होगा प्रति माह 300 यूनिट। ठीक है, प्रति माह 300 यूनिट। तो इससे पहले भी पीएम सूर्योदय योजना का नाम दिया गया था, लेकिन अब हम लोग देख रहे हैं कि पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना ये कहा जा रहा है। ठीक है, तो ये 13 फरवरी को उन्होंने लॉन्च कर दी है ये योजना। इस योजना पर देश भर में पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए से अधिक का निवेश किया जा रहा है। इसके तहत ये होगा कि शुरुआत में 1 करोड़ घरों के छत पर सोलर पैनल स्थापित करने के लिए वित्तीय सहायता सरकार देगी। लक्ष्य ये है कि हर जो पात्र व्यक्ति होगा 1 करोड़, मतलब 1 करोड़ परिवार कहिए, तो उनके, उनको 300 यूनिट मुफ्त बिजली मिल जाए। ओके, और ऑनलाइन पोर्टल भी इसके लिए बनाया गया है और उस पर आवेदन करना होगा। ठीक है, पीडीएफ में भी मैंने पूरा डिटेल दिया है। अगला क्वेश्चन, फिफ्टी एट्थ ज्ञानपीठ पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? इसका आंसर होगा गुलजार और जगत गुरु रामभद्राचार्य। ठीक है, तो ये अनाउंसमेंट हो गया है और ये पुरस्कार 2023 के लिए दिया जा रहा है। कब के लिए? वर्ष 2023 के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार। ओके, और ये भारत का साहित्य के क्षेत्र में सर्वोच्च सम्मान ये माना जाता है। तो ये फिफ्टी एट्थ है, लेकिन ये ज्ञानपीठ पुरस्कार 2023 है, जो कि ऐलान हुआ है 2024 में। ओके, गुलजार के बारे में आप जानते होंगे, वो कवि हैं, शायर हैं, शानदार गजलें उन्होंने लिखी हैं, गीत लिखे हैं उन्होंने। ठीक है, वैसे तो उनका असली नाम संपूर्ण सिंह कालरा है। क्या नाम? संपूर्ण सिंह कालरा है, लेकिन गुलजार के नाम से वो बहुत ही फेमस है। ठीक है, ज्ञानपीठ पुरस्कार भारत का सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान होता है। ठीक है, तो इन दोनों को ये अवार्ड दिए जाने की घोषणा की गई है। ओके, और रामभद्राचार्य, उनके बारे में अगर हम बात करेंगे तो हिंदू आध्यात्मिक लीडर कहिए, शिक्षक कहिए, वो हैं और कई पुस्तकों के लेखक भी हों। बताया जाता है कि 240 से अधिक पुस्तकें उन्होंने लिखी हैं। ठीक है, अच्छा, गुलजार को बहुत सारे और अवार्ड मिल चुके हैं इससे पहले, जैसे 2002 में उर्दू के लिए उर्दू साहित्य के लिए उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। 2013 में दादा साहब फाल्के अवार्ड मिल चुका है उनको। 2004 में पद्म भूषण पुरस्कार मिल चुका है। और कम से कम 5 राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड भी मिल चुके हैं उनको। ठीक है, फिल्म स्लम डॉग मिलियनेयर के लिए जो उनका गीत था जय हो, उसके लिए 2009 में ऑस्कर और 2010 में ग्रैमी अवार्ड भी मिल चुका है। और अब 2024 में हम लोग देख रहे हैं कि उनको 2023 का ज्ञानपीठ पुरस्कार यानी अट्ठावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार के लिए उनको चुना गया है, वो विजेता है। ओके, ज्ञानपीठ पुरस्कार उसके बारे में अगर हम जिक्र करें तो ये इम्पॉर्टेंट है, इस देश का इम्पॉर्टेंट अवार्ड है और ये साहित्य के क्षेत्र में ये दिया जाता है बेहतर काम के लिए। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1965 में हुई थी। आ, उस समय से ये लगातार दिया जा रहा है। भारतीय ज्ञानपीठ एक संगठन है, उसके द्वारा दिया जाता है। भारतीय ज्ञानपीठ की स्थापना 1944 में हुई थी। ठीक है, और ये, ये जो अवार्ड है वो किसी भी भारतीय नागरिक जो कि 8वीं अनुसूची में मौजूद 22 भाषाओं और अंग्रेजी जो भी उसमें लिखता है तो उसको ये अवार्ड दिया जाता है। अच्छा, अगर सवाल हो कि पिछला यानी सत्तावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला था, तो गोवा के दामोदर मोजो को मिला था 2023 में। किसने इंडोनेशिया के राष्ट्रपति चुनाव में अपनी जीत का दावा किया? आंसर का प्रबोवो सुबिआंतो। वहां के चुनाव आयोग ने ऐलान नहीं किया, लेकिन इन्होंने कह दिया कि हम, हम तो जीत चुके हैं भाई, ठीक है, हम जीत चुके हैं, और ऐसा कह दिया उन्होंने। इंडोनेशिया को एक बार देख लेते हैं, फिर और आगे बताएंगे हम क्वेश्चन के जरिए। और ये आशंका जताई जा रही है कि वहां पर तानाशाही फिर से आ सकती है। एक बार मैप के जरिए भी देख लेते हैं। प्यार भारत है और अब इंडोनेशिया इस तरफ आएंगे हम लोग। द्वीपीय देश है। ये देख रहे हैं आप, जितने भी रेड कलर में दिख रहे हैं वो सब इंडोनेशिया के द्वीप हैं। इसकी राजधानी है जकार्ता, ओके, और इसकी नई राजधानी जो है वो नुसंतारा, वो वहाँ पर बन रही है, डेवलप किया जा रहा है। मुद्रा है यहाँ की इंडोनेशियाई रुपया, ठीक है। तो यहाँ पर ये महोदय हैं जो देख रहे हैं आप, तो इन्होंने कह दिया कि हम जीत रहे हैं, हम ये चुनाव जीत रहे हैं और हम ही राष्ट्रपति बनेंगे, ओके। अब ये जो ये विवाद का विषय क्यों बना है वो अगले क्वेश्चन से समझते हैं। तो क्वेश्चन होगा, इंडोनेशिया के राष्ट्रपति चुनाव में अपनी जीत का दावा करने वाले प्रबोवो सुबियांतो के किस तानाशाह से पारिवारिक संबंध है? आंसर होगा सुहार्तो। क्या है? सुहार्तो। सुहार्तो का फोटो आप ये देख रहे हैं, ये सुहार्तो। तो सुहार्तो के ये दामाद हैं। कौन? अभी जो चुनाव जीत का दावा कर रहे हैं प्रबोवो सुबियांतो, ठीक है। अब आप कहेंगे ये सुहार्तो कौन है? ये पहले तानाशाह रह चुके हैं बहुत लंबे समय तक के लिए।
और उनके दामाद अब नए जो राष्ट्रपति चुने जा रहे हैं, हो ही गया। सुहार्तो ने बत्तीस साल तक शासन किया था यहाँ पर इन्होंने इंडोनेशिया में, और पूरी तानाशाही थी। मानवाधिकार समूह का कहना है कि प्रबोवो राष्ट्रपति बनते हैं तो तानाशाही की ओर रुख कर सकते हैं। प्रबोवो जो ये देख रहे हैं, ये सैन्य जनरल रह चुके हैं और अपने ससुर के शासनकाल के दौरान वो बहुत ही प्रमुख भूमिका में थे वो, ठीक है। और उस दौरान वहाँ इंडोनेशिया में मानवाधिकार हनन बहुत हुए थे, ऐसा कहना है। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट current affairs. कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं, और कल फिर मिलेंगे ताज़ा तरीन कंटेंट के साथ। ओके, मेंबरशिप प्लान आप सबके लिए है, देखिएगा ज़रूर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। बाय।